Hello student, good morning to all of you. मैं Govind Sharma let's crack NEET U G channel of Unacademy पर आप सबका मोस्ट welcome करता हूं। साथ में neet यूजी क्वेस्ट पर भी, जिसमें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं, वहां पर भी अवेलेबल होने वाला हूं। ये अनअकैडमी का दूसरा चैनल है। सबसे पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूं। मैं Govind Sharma last twenty one year से कोटा के टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट पर neet यूजी के स्टूडेंट को फिजिक्स टीच कर रहा हूं। साथ में मैंने कई टॉप रैंक प्रोड्यूस की है। साथ में मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट इंडिया के टॉप मोस्ट मेडिकल कॉलेजेस में स्टडी कर रहे हैं। साथ में इनमें से कई तो सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर बन चुके हैं। तो neet यूजी को क्रैक करने के लिए India largest learning platform Unacademy लेकर के आया है neet यूजी का सब्सक्रिप्शन, जो देता है unlimited live and recorded courses from India's best educator द्वारा डिजाइन किया गया है। अब मैं आपको इस सब्सक्रिप्शन को अवेल करने के लिए अनअकैडमी का लर्निंग ऐप है उसे डाउनलोड करने की एडवाइस दूंगा। अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो neet यूजी का सब्सक्रिप्शन है इसके चार मेन फीचर्स हैं। पहला फीचर है यहाँ डेली लाइव क्लासेस होती है और एजुकेटर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं क्लासरूम के जैसे, यहाँ पे डाउट रेज कर सकते हैं। साथ में यहाँ आपके बगल में या साइड में जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनका उनकी फीलिंग लेने के लिए एजुकेटर जब क्वेश्चन पूछते हैं तो वहाँ परसेंटेज करेक्ट आंसर देने वाले बच्चों का कितना है उसके पोल्स अवेलेबल हैं, जो आपको क्लासरूम जैसी फीलिंग देते हैं ऑफलाइन के। तो दूसरा और सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है इसका, यहाँ लाइव टेस्ट होते हैं, क्विजेज होते हैं जो आपकी परफॉर्मेंस को इवेल्यूट करते हैं कि आपकी प्रिपरेशन कहाँ स्टैंड करती है, आपकी रैंक कहाँ स्टैंड करती है, कि आप neet यूजी एग्जाम को क्रैक करने के लिए एलिजिबल हैं कि नहीं, वो हर टेस्ट टू टेस्ट आपको बताते रहते हैं। तीसरा और सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है इस सब्सक्रिप्शन का कि ये स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं। मींस यहाँ सिस्टमेटिक वे से एक्सपीरियंस एजुकेटर द्वारा यहाँ के कोर्सेज डिजाइन किए जाते हैं।
ये एक सिस्टमेटिक वे से बच्चे को लो लेवल से उठाकर एक टॉप लेवल तक ले जाते हैं। यहाँ कोर्सेज खत्म होने के बाद भी ये आपके रिवीजन स्ट्रेटेजी प्लान करते हैं, रेगुलर इंटरवल में आपके टेस्ट लेते रहते हैं। साथ में मतलब यहाँ के सारे एजुकेटर तब तक आपके साथ बने रहेंगे जब तक कि आपका neet ug का एग्जाम ओवर नहीं हो गया है। तो ये तीन मेन फीचर हैं। आप में चौथा सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है इसका, आपको एक बार ही सब्सक्रिप्शन लेना है, उसके बाद आप किसी भी और दूसरे एजुकेटर की लाइव क्लासेस को भी पढ़ सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको फिजिक्स का एक टॉपिक एक एजुकेटर से पढ़ लिया पर उससे कम समझ में आया है, तो ऐसे पचास प्लस एजुकेटर्स फिजिक्स के अवेलेबल हैं, तो आप उनकी क्लासेस का भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने चैप्टर को एक समझने में। मतलब यहाँ पर बहुत सारा चॉइसेस अवेलेबल है एजुकेटर की भी। साथ में अगर आपकी लाइव क्लास छूट गई है तो वहाँ पर रिकॉर्डेड वीडियोस अवेलेबल हैं उन्हीं एजुकेटर के, तो उनसे भी आप चैप्टर को ओवरकम कर सकते हैं। तो ये चार फीचर इस सब्सक्रिप्शन है जो neet ug का, उसको बहुत ही सिनोनिम बनाते हैं एग्जाम को क्रैक करने के लिए। अब यहाँ पर इसकी फ्री लाइव क्लासेस का डेमो लेने के डेमो के लिए बहुत सारे और एजुकेटर भी अवेलेबल हैं। ये एजुकेटर बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, इनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, वन मिलियन इनके से ज़्यादा इनके व्यूअर्स हैं। अगर आपने अभी तक इस let's crack NEET U G के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इस सब्सक्रिप्शन को ले लें। सिक्स थाउजेंड रुपीज़ में तीनों सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। लेकिन अगर आप ये एक महीने के लिए है, अगर आप ये ट्वेल्व मंथ और ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये जो कॉस्ट है बहुत कम हो जाती है पर मंथ। ये टू फाइव डबल जीरो में पर मंथ में अवेलेबल है ट्वेल्व मंथ्स के लिए, पर ट्वेंटी फोर मंथ्स के लिए फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में ही अवेलेबल है। अब अगर आप मेरा रेफरल कोड यूज करते हैं जी एस सर, तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। इसे फिफ्टीन हंड्रेड पर मंथ का कोर्स या आपका सब्सक्रिप्शन थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी में अवेलेबल हो जाएगा और टू फाइव डबल जीरो का जो सब्सक्रिप्शन था पर मंथ वो टू टू फाइव जीरो में अवेलेबल हो जाएगा। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस let's crack NEET U G channel of Unacademy पर कि हम neet एग्जाम को किस तरह से क्रैक करेंगे, उसके लिए क्या क्या स्ट्रेटेजी आपको अपनानी चाहिए। तो वो सारे पॉइंट्स मैं आपको एक एक करके डिस्कस करने वाला हूं।
इस neet ug के चैनल पर Unacademy के। तो यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है, आपको neet ug के सिलेबस के बारे में फैमिलियर हो जाना चाहिए कि कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, और कौन कौन सा मट कहाँ से इसका मटेरियल और कंटेंट आपके पास होना चाहिए। क्वेश्चन क्वेश्चंस हैं जो एम सी क्यू टाइप होते हैं। इस neet ug के एग्जाम में एक सौ अस्सी क्वेश्चंस आते हैं, आपको एक सौ अस्सी मिनट्स में सोल्व करने हैं। साथ में ऑफलाइन एग्जाम होता है जो है ओ एम आर सीट भी आपको ही भरनी है, तो आपको लेस देन वन मिनट में क्वेश्चन कवर करना है, एवरेज वन। तो इस सिलेबस को कवर करने के लिए आपके पास एक रियलिस्टिक टाइम टेबल होना चाहिए, जहां पर आप ऐसा टाइम टेबल बनाएं कि इस पूरा सिलेबस एक डेफिनेट टाइम में neet ug के एग्जाम से पहले, साथ में उसकी रिवीजन स्ट्रेटेजी भी प्लान कर सकें। इस तरह से आपको टाइम टेबल बनाना है। टाइम टेबल तो बना लिया, लेकिन कल से फॉलो करूंगा, जब कल आया तो फिर और कल से फॉलो करूंगा, और वो कल कभी नहीं आता है। तो ऐसा टाइम टेबल मत बनाइए जो इमेजिनरी है, आप रियलिस्टिक टाइम टेबल बनाइए ताकि सिलेबस को आप कवर कर सकें। तो मैं एडवाइस करूंगा average eight hours in a day आपको स्टडी करनी चाहिए। उसमें से तीनों सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो के लिए two hours for each subject, six hours तो इसमें चले जाएंगे। रिमेनिंग टू आवर्स उस सब्जेक्ट को दीजिए जिसमें आप डिफिकल्टी फील करते हैं। वैसे तो नब्बे परसेंट बच्चे फिजिक्स में ही डिफिकल्टी फील करते हैं, क्योंकि बायो वाले स्टूडेंट को फिजिक्स के जो कैलकुलेशन वाला पार्ट है उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम फील होता है, पर कुछ बच्चों को बायो में भी प्रॉब्लम फील होता है। तो मैं ये कहूँगा आप ये रिमेनिंग जो टू आवर्स है वो उस सब्जेक्ट के लिए रखिए जिसमें आप सबसे ज़्यादा अनकंफर्टेबल हैं, मतलब आपके लिए डिफिकल्ट होता है, क्योंकि सभी स्टूडेंट का डिफिकल्ट पार्ट अलग अलग होता है, डिफिकल्ट सब्जेक्ट भी अलग अलग होता है, इसलिए ये टू आवर्स उस डिफिकल्ट सब्जेक्ट के लिए रखे गए हैं। अब मैं आपको बोलूंगा यहाँ पर जब आप सिलेबस को कवर कर रहे हैं उसी ड्यूरेशन में एक डेफिनेट टाइम इंटरवल में कुछ टेस्ट neet लाइक एनवायरनमेंट, मतलब उतने नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी उतने होने चाहिए, टाइम भी उतना ही होना चाहिए। प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। और यहाँ तक कि मैं बोलूँगा, मैं तो टाइम स्लॉट भी वही होना चाहिए जो neet का है, ताकि आपकी बॉडी का क्लॉक भी वही एडजस्ट हो जाए जो neet का टाइमिंग है। साथ में ये आपका डेफिनेट टाइम में टेस्ट प्रैक्टिस आपके क्वेश्चन करने के टाइम को भी रिड्यूस करेगा, क्योंकि neet के एग्जाम में एक और बड़ी प्रॉब्लम है, वहां पर पेपर छूटता है बच्चों का, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा हैं और टाइम कम पड़ता है नब्बे परसेंट बच्चों का। एक सौ अस्सी क्वेश्चंस हैं, एक सौ अस्सी मिनट्स में करने हैं और आपको ओ एम आर भी फिल करना है, तो less than one minute average for one question is required. मैं तो कहूंगा पचपन सेकंड्स में ही आपको एक क्वेश्चन खत्म करना है एवरेज, जबकि जे ई में वहां मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट हैं, वहां पचहत्तर क्वेश्चंस एक सौ अस्सी मिनट्स में करने हैं, उनके लिए एक सौ पचास सेकंड्स मिलते हैं एक क्वेश्चन के लिए, तो वहां ज्यादा लेंथी प्रॉब्लम पूछी जाती है, हार्ड कैलकुलेशंस रखी जाती है, साथ में वहां प्रैक्टिस नहीं भी करें तो चल जाता है, पर यहाँ आपको क्वेश्चन का टाइम रिड्यूस करने के लिए आपका क्वेश्चन आता है तो भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी ताकि आप उसके टाइम को रिड्यूस कर सकें, नहीं तो आपका पेपर छूट जाएगा। पेपर में क्वेश्चंस छूट गए तो आप जो neet ug का एग्जाम है उसे क्रैक करने में आपको थोड़ी प्रॉब्लम होगी। मतलब इस एग्जाम का पोर्टफोलियो है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आने चाहिए और कम से कम टाइम में उसे आप हैंडल कर सकें, वही एग्जाम को क्रैक कर पाएगा, अपने कॉम्पिटिटर को पीछे छोड़ पाएगा। अब आप जब क्लासेस लर्न कर रहे हैं तो अपने खुद के नोट्स बनाइए, अपने खुद के तरीके से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करिए, स्मार्ट तरीके से शॉर्ट नोट्स में क्रिएट करिए। ये आपको रिवीजन के टाइम पर बहुत हेल्प करेगा, स्पेशली लास्ट टू मंथ जो neet एग्जाम के बहुत पास हैं, वहां पर आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। सा, साथ में आप जब अपने नोट्स बनाते हैं तो ये भी पता चल जाता है हम कौन सा सेक्शन आपका वीक है, तो उस पर कंसंट्रेट करिए, उसे बार बार रिव्यू करिए, उस पर और ज्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। साथ में आपको ये neet एग्जाम क्रैक करने के लिए आपको गुड स्टडी मटेरियल चूज करना है, बेस्ट यूज एजुकेटर चूज करने हैं, और एजुकेटर्स में भी आपके पास चॉइस होनी चाहिए। तो नो डाउट जो Unacademy का Subscription है neet ug के लिए, अगर उसे आप ले लेते हैं तो ये तीनों रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाती है, good study material choose, best educator, और एजुकेटर में भी चॉइस अवेलेबल है वहां पर, क्योंकि एक ही चैप्टर को पढ़ाने वाले कई एजुकेटर वहां अवेलेबल हैं फिफ्टी प्लस, तो आप जिससे कंफर्ट फील करते हैं उसको पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर थियरी कॉन्सेप्ट्स तो आपको क्लियर होने चाहिए, बट ये जो neet एग्जाम है उस थियरी का एप्लीकेशन है, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस रिक्वायर्ड है। तो मैं आपको बताऊं, जो Unacademy का एक और चैनल है neet यूजी क्वेस्ट, वो केवल क्वेश्चन प्रैक्टिस कराई जाती है और मैं भी वहां पर अवेलेबल होने वाला हूं जल्दी ही। तो आप क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए जो neet यूजी क्वेस्ट चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर लें। एनसीईआरटी, देखो थियरी कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने के लिए, इस neet एग्जाम को क्रैक करने के लिए आपको एनसीईआरटी को ही बेस बनाना होगा। ये बेसिक बुक्स हैं, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी, बायो में भी। फिजिक्स केमिस्ट्री में आप थियरी पढ़ें एनसीईआरटी बुक्स से। इन क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आप और स्टडी मटेरियल को यूज करें। जैसा मैंने बता दिया कि neet यूजी क्वेस्ट के थ्रू आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ में यहाँ जो लाइव टेस्ट और क्विजेज होते हैं उससे भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो। लेकिन मैं बायो में केवल और केवल एनसीईआरटी फॉलो करने के लिए बोलूंगा। कोई मुझे बोले एनसीईआरटी के अलावा दूसरी बुक कौन सी होगी, तो मैं फिर कहूंगा एनसीईआरटी। फिर तीसरी बुक कौन सी होगी, एनसीईआरटी। चौथी एनसीईआरटी, पांचवी एनसीईआरटी। हंड्रेड टाइम्स पूछेंगे, मैं हर बार बोलूंगा बायो के लिए सबसे बेस्ट बुक है एनसीईआरटी। उसका each and every page, every questions must be covered by you. ये बायो के लिए रिक्वायरमेंट है। अब मैं आपको बताना चाहूंगा, आपके पास यहाँ इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए डिसिप्लिन होना चाहिए। डिसिप्लिन में आपको क्या चाहिए, रेगुलर क्लासेस आप अटेंड करें, कोई भी क्लासेस को स्किप ना करें, आप रेगुलर टच में रहें अपने टीचर के, अपने मेंटर के, ताकि आपको कभी भी कोई डिप्रेशन फील होता है तो आप उसे दूर कर सकें। साथ में आपको आपका जो टाइम टेबल है जो आपने बनाया है उसे फॉलो करते रहें। ऐसा नहीं कि आज बनाया है दो तीन दिन बाद वो बिना डिसिप्लिन के वो टाइम टेबल आपका बेकार हो गया है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर एक और चीज जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है, यहाँ मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ वो भी अच्छी होनी चाहिए। अगर आप अच्छी हेल्थ नहीं रखेंगे, मेंटल हेल्थ भी अच्छी नहीं होगी, इस एग्जाम को क्रैक करने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी। उसके लिए आप क्या करें, सारे डिस्ट्रैक्शन को अवॉइड करें। Family distraction, friend distraction, girlfriend distraction, और एक और नया चल रहा है आपका आपका सोशल मीडिया डिस्ट्रैक्शन, और टीवी और गॉसिप से भी दूर रहें, क्योंकि ये neet ug exam को क्रैक करना है तो ये सब बातों से आपको दूर रहना पड़ेगा। एक और चीज मैं आपको एडवाइस करना चाहूंगा कि एक ही चैप्टर को, एक ही पार्ट को समझने के लिए बहुत ज्यादा बुक्स नहीं पढ़े। अगर आपका एक पार्ट एक एजुकेटर की क्लास और उसके मटेरियल से समझ आ गया है तो so many books, so many educators को फॉलो नहीं करना चाहिए सेम मटेरियल के लिए। मतलब ये बताता है don't repeat same thing again and again, क्योंकि ये वेस्टेज ऑफ टाइम है। आपका जो इम्पोर्टेंट टाइम है सेल्फ स्टडी का, उसको किल करता है और आप वहां पर ध्यान नहीं दे पाएंगे जहां पर चैप्टर आपके वीक हैं। वीक चैप्टर्स को आपको रिपीट करना चाहिए, मेरा ऐसा मानना है, ना कि जो आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट है उसे रिपीट करना चाहिए और उसी को बहुत सारी बुक्स से नहीं पढ़ना चाहिए। तो मैं आपको इस एग्जाम का ओवरऑल कंक्लूजन बताने जा रहा हूं कि इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए कैसे, किस स्ट्रेटेजी से जाना चाहिए। सबसे पहले आपको सिलेबस का आइडिया होना चाहिए, डिसिप्लिन तरीके से आपको क्लासेस करते हुए, सारे टाइम टेबल को फॉलो करते हुए आपको ये सारा मटेरियल कवर करना चाहिए। साथ में इसके बाद आपको सिस्टमेटिक वे से इनके टेस्ट और जो क्विजेज होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करना चाहिए ताकि आपकी परफॉर्मेंस का इवोल्यूशन हो सके। अब एग्जाम को किस तरह से फेस करना है वो भी आपको पता होना चाहिए। कि मैं आपको बता दूं, इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए more than six hundred marks out of seven twenty is required. तो ये आपका प्रैक्टिस टेस्ट में भी होना चाहिए। आप कहें कि सेवन ट्वेंटी कैसे, मैंने बताया था आपको one eighty questions one eighty minutes में होते हैं और एक क्वेश्चन के मार्क्स हैं फोर, तो टोटल सेवन ट्वेंटी मार्क्स का पेपर होता है। साथ में यहाँ नेगेटिव मार्किंग है, so be aware for the negative marking, क्योंकि यहाँ प्लस फोर मिलते हैं करेक्ट करने के लिए और माइनस वन मिलते हैं रॉन्ग आंसर टिक करने पर, जो आपके आए हुए मार्क्स में से डिडक्ट कर देते हैं, जो कम कर देता है आपके मार्क्स को। तो मैं आपको बताऊंगा कि टेस्ट पेपर में क्या स्ट्रेटेजी अपनाएं ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स के लिए। सबसे पहले इजी क्वेश्चंस को हैंडल करें जिसमें आप बहुत कंफर्टेबल हैं, बहुत ही कम टाइम उनमें कंज्यूम होता है, तो आपको पेपर को स्टार्ट करना चाहिए बायो से। बायो में ये चूज करना ज़्यादा इजी है कि ये क्वेश्चन इजी फील कर रहा है, मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ, टाइम भी कम लगने वाला है, तो ये आप बायो से पेपर को स्टार्ट करें। उसके बाद केमिस्ट्री, उसके बाद फिजिक्स सबसे लास्ट में करें।
पर मैं आपको एडवाइस करूंगा केमिस्ट्री के हार्ड न्यूमेरिकल करने पर, लेंदी न्यूमेरिकल करने से पहले आप फिजिक्स के इजी क्वेश्चंस को पहले करें और उन्हें टिक करके ओ एम आर सीट में भर लें। पहले राउंड में आपके साठ परसेंट क्वेश्चंस कवर हो जाने चाहिए। सेकेंड राउंड में उन क्वेश्चंस को करें जो थोड़े लेंदी हैं, हार्ड कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन ज़्यादा लेंदी बनाया गया है। फिर थर्ड राउंड में उन क्वेश्चंस को करें जो आपके सबसे टिपिकल क्वेश्चंस हैं। तो इस तरह से आप एग्जाम में छह सौ से ज़्यादा मार्क्स ले करके आएंगे और बहुत इजीली एग्जाम को क्रैक कर पाएंगे। तो मैं Govind Sharma Unacademy के प्लेटफॉर्म पर आज हम डिस्कस कर रहे थे कि neet ug exam को क्रैक करने के लिए क्या क्या स्ट्रेटेजी अपनानी चाहिए। तो let's crack NEET U G channel of Unacademy को आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए तथा बेल आइकॉन को प्रेस करिए ताकि इसके जो सारे नोटिफिकेशन हैं आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें इस चैनल के साथ में। जब सब्सक्राइब करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट चाहिए, तो मेरा referral code G S sir use कीजिए और इस तरह से आप इस जो neet ug exam है उसको क्रैक करिए। Best wishes from my side. Thank you, thank you very much.